सिंगापुर उड़ान एक तनावपूर्ण अनुभव हो सकता है और कभी-कभी हवा में 20,000 फीट की दूरी पर फ्लैशपॉइंट होते हैं। इंडिगो के चालक दल के एक सदस्य की हाल ही में कम लागत वाली एयरलाइन के भोजन विकल्पों के कारण एक यात्री के साथ तीखी बहस हो गई।
Pointing finger on me and yelling on me. My crew is crying because of you. Please try to understand there's a cart, there are counted meals uplifted. We can only serve what your Because you are yelling on us.
Why are you yelling? Excuse me, please.
No, I am so sorry, sir, but you cannot talk to the crew like that. I am peacefully listening to you with all due respect, but you have to respect the crew as well.
Why are you yelling? Yes, where I'm disrespecting
Then why are you yelling on me, pointing me like that?
You are yelling me on. Why are you yelling?
I was peaceful.
Shut up!
You shut up! I'm sorry, you cannot talk to me like that. I'm also an employee here. Your boarding pass shows sandwiches, so I can only serve.
You are a servant of the
Yes, I'm an employee. I'm not your servant. I am an employee. I am not your servant.
Don't yell.
Then you don't yell on me.
Don't yell.
The Indian Express के मुताबिक वायरल घटना शून्य चार फरवरी को Istanbul से दिल्ली जाने वाली flight छह ई बारह में हुई थी। ब्रिटिश अखबार डेली मेल ने बताया कि यात्री ने एक सैंडविच के लिए कहा था और एयरलाइन Crew ने उन्हें सूचित किया कि वे उपलब्धता की जांच करेंगे। हालांकि वह आदमी गुस्से में उड़ गया और चिल्लाने लगा, जिससे चालक दल का एक सदस्य रोने लगा। ट्विटर पर पोस्ट किए गए एक वीडियो में एक हवाई परिचारिका को यात्री के साथ विरोध करते हुए और यह कहते हुए दिखाया गया है कि उसकी सहयोगी उसकी वजह से आंसू बहा रही थी। आपने मुझ पर उंगली उठाई और आप मुझ पर चिल्ला रहे हैं, उसने कहा। उन्होंने कहा, कृपया समझने की कोशिश करें, एक गाड़ी है और गिने हुए भोजन ऊपर उठाए जाते हैं। हम केवल वही परोस सकते हैं जो आप बोर्डिंग कर रहे हैं। वह आदमी फिर बीच में ही बोला और पूछा कि वह क्यों चिल्ला रही है, जिस पर वह चिल्लाई, क्योंकि तुम हम पर चिल्ला रहे हो। मुझे बहुत खेद है सर, लेकिन आप Crew से इस तरह बात नहीं करते हैं। मैं शांति से पूरे सम्मान के साथ आपकी बात सुन रहा हूं, लेकिन आपको Crew का भी सम्मान करना होगा। उसके सहकर्मी ने उसे शांत करने की कोशिश की, लेकिन बहस बढ़ती चली गई। उस आदमी ने चालक दल के सदस्य को चुप रहने के लिए कहा। तुम चुप रहो। मुझे खेद है कि तुम मुझसे इस तरह बात नहीं कर सकते। मैं एक कर्मचारी हूं, मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूं, उसने जवाब दिया, जैसा कि अन्य यात्रियों ने देखा।
सोशल मीडिया यूजर्स डिवाइडेड इस घटना पर थे। कुछ ने कहा कि चालक दल के सदस्य ने धैर्य रखने की पूरी कोशिश की, जबकि अन्य को लगा कि यात्री की बात सुनी जानी चाहिए। जेट एयरवेज के सीईओ संजीव कपूर ने परिचारिका के साथ सहानुभूति व्यक्त की और ट्विटर पर लिखा कि चालक दल भी इंसान हैं। उसे टूटने के बिंदु पर लाने में बहुत कुछ लगा होगा। वर्षों से मैंने चालक दल को थप्पड़ और गाली देते हुए देखा है, जिसे नौकर कहा जाता है, और इससे भी बुरा। आशा है कि दबाव के बावजूद वह ठीक है, जोड़ा गया। जैसा कि मैंने हमेशा कहा है, ग्राहक हमेशा सही होता है, जब तक कि वह या वह गलत न हो। शारीरिक या मौखिक दुर्व्यवहार या अपमान कभी भी स्वीकार्य नहीं है। इंडिगो के एक प्रवक्ता ने डेली मेल को बताया कि एयरलाइन को इस घटना की जानकारी है और वह इसकी जांच कर रही है।